Hello everyone, welcome to Quant Study. हम लोग अपना जीए का पार्ट कवर कर रहे हैं जो क्लास फोर रिक्रूटमेंट के लिए आ, हमारा सिलेबस है। मैं आपको अभी फ़िलहाल INDIAN HISTORY करवा रही हूँ और ऑलरेडी आपको Indian geography, capital state almost हो गया है। I know आप सब लोग सोच रहे होंगे कि कैपिटल स्टेट अब मैं क्यों नहीं वीडियोस के साथ करवा रही, क्योंकि आपकी हाफ से ज़्यादा कैपिटल स्टेट्स हो गई हैं एंड I am planning कि आगे की जो वीडियोस हैं वो पर्टिकुलरली कैपिटल स्टेट से रिलेटेड ही हों, ताकि आपको पीडीएफ्स भी उसी तरह से मिल जाया करें। ठीक है, तो इसके अलावा geography of Jammu and Kashmir आपका ऑलमोस्ट ख़त्म है, हिस्ट्री ऑफ जे एंड के आपका ख़त्म है, आपका जनरल साइंस स्टार्ट हो गया हुआ है हमारे चैनल पर, स्पोर्ट्स आपका ख़त्म हो गया हुआ है, SAMBHAV सर आपको करंट अफेयर्स भी करवा रहे हैं। तो आप ये सब जाकर कहाँ देख सकते हैं? चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको डिफरेंट प्लेलिस्ट मिल जाएंगी और वहाँ पर आपको जो भी टॉपिक पढ़ना है वो आपको जीए सेक्शन के अंदर अवेलेबल हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आप जाकर इसे पढ़ें। हमारी जो ये वीडियोस हैं ये हर रोज़ शाम को चार बजे अपलोड हो जाती हैं। हर रोज़ चार बजे आपके लिए जीए की एक वीडियो आ जाती है ताकि आप पढ़ते रहें और आपकी स्टडी पे कोई अफेक्ट नहीं हो। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उनके भी लिंक्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, उन्हें भी जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर टेलीग्राम पर आपको डेली क्विजेज़ के बारे में ताकि पता चलता रहेगा, ताकि आपकी रिविजन भी होती रहे। फेसबुक और इंस्टा पे आपको हमारे चैनल की सारी अपडेट्स मिल जाती है ताकि आपको पता रहे कि हमारे चैनल पर क्या न्यू आने वाला है। आज हमारा रक्षाबंधन है तो मैं अपने सारे व्यूअर्स को रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। और जो हमारे मुस्लिम स्टूडेंट्स हैं उन उनका भी अभी एक बहुत बड़ा फेस्टिवल हुआ है, तो क्योंकि मेरी वीडियो लेट आ रही है तो मैं उन्हें भी ईद की बहुत बहुत मुबारक देती हूँ। तो फेस्टिवल्स का त्यौहार चल रहा है, बट मेक श्योर कि आप फेस्टिवल्स मनाएं पर स्टडी पर कोई इफेक्ट नहीं होने दें। ओके, तो फेस्टिवल्स के साथ साथ आपकी स्टडी भी ज़रूरी है। तो चलिए आज का हम लेक्चर देख लेते हैं क्या है। MEDIEVAL HISTORY हम कर रहे हैं। मैं ऑलरेडी आपको एक पार्ट करवा चुकी हूँ, ये आपकी दूसरी क्लास है MEDIEVAL HISTORY की, जहाँ पर मैंने आपको अभी तक सल्टनेट डायनेस्टी जो है वो ऑलमोस्ट ख़त्म करवा दी थी पिछली वीडियो में। ठीक है, और आज हम लोग मुगल डायनेस्टी के बारे में देखेंगे। मेजरली यही तो मे, मेन है MEDIEVAL HISTORY में, ठीक है, जो आपके एग्जाम्स में मोस्टली पूछी जाती है। इन्हीं के रूलर्स रूलर्स से रिलेटेड हमारे क्वेश्चंस बनते हैं मोस्टली। तो चलिए आज का हम देखते हैं आज हम क्या पढ़ेंगे।
ये हमारी दिल्ली सल्तनत के जो फाइव डायनेस्टीज़ थी, ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन है। ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। आज मैं सिर्फ रिवीजन पर्पस से मैंने इस वीडियो में इस टेबल को वापस लाई हूँ। तो हमारी अब सही सैयद डायनेस्टी और लोधी डायनेस्टी हमारी रह गई थी पिछली वीडियो में, तो हम पहले आज उसे कवर कर लेते हैं। तो हमने लास्ट देखा था फिरोज शाह तुगलक को, ठीक है, जिस जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट रूलर है तुगलक डायनेस्टी का। उसके बाद क्या हुआ, जब फिरोज शाह तुगलक जो थे उनकी डेथ हो गई, उसके बाद जो तुगलक डायनेस्टी थी उस, उसका डिस्ट्रक्शन होना शुरू हो गया। बहुत सारे राजा तो उनके आ, उनके साथ कोलैबोरेटेड थे, वो सब क्या उन्होंने अपनी कोलैबोरेशन छोड़ दी, ठीक है। तो इसी दौरान क्या हुआ, तैमूर तैमूर की इन्वेजन हुई, ठीक है। तैमूर की इन्वेजन हुई थर्टीन नाइन्टी एट में। तैमूर कहाँ से थे? मंगोलिया से, और ये डिसेंडेंट थे चंगेज़ खान के, ठीक है। और इन्होंने किन के time पे अटैक किया है, इन्वेजन की है? मोहम्मद शाह तुगलक के time पे, ठीक है। इन्होंने क्या किया, ये दिल्ली में आए, इन्होंने अच्छे से दिल्ली को लूटा, और उसके बाद जब ये इंडिया से जाने लगे तो इन्होंने एक नॉमिनी अलॉट कर दिया अपने नाम पर, जो इन जो अब क्या करेगा, आगे रूल करेगा। उनका नाम था खिजर खान, जो करेंगे अब पंजाब को रूल। तो वहाँ से सैयद डायनेस्टी जो थी वो भी दिल्ली में रूल करना शुरू हो गई आहिस्ता आहिस्ता। तो who is the founder of Sayyid dynasty? He the name is Khizr Khan. और मेजर आपका जो सेकंड क्वेश्चन बन सकता है सैयद डायनेस्टी से, वो सिर्फ यही है कि लास्ट रूलर कौन थे सैयद डायनेस्टी के, सो he was Alam Shah. अगर हम चंगेज़ खान की बात करें तो चंगेज़ खान क्या थे, ये भी एक मंगोलियन ही थे जिन्होंने इन्वेजन करने की कोशिश की थी इंडिया में in the year twelve thirty five, ठीक है। ट्वेल्व थर्टी फाइव में इन्होंने इन्वेजन करने की कोशिश की थी, किसके time में, time फ्रेम में, रुकिए मैं आपको वापस बताती हूँ। तो ये चंगेज़ खान की अब हम बात कर रहे हैं। चंगेज़ खान ने ट्वेल्व थर्टी फाइव में इल्तुतमिश के time पर इल्तुतमिश के time पर इन्होंने इन्वेजन करने की ट्राई की थी, बट वो बैटल सक्सेसफुल नहीं हो पाई थी, इसीलिए उस time पर मैंने आपको चंगेज़ खान के बारे में ज़्यादा नहीं बताया है। बट फिर उसके बाद तैमूर ने तो बहुत लूटा था दिल्ली को, ठीक है, तो इसकी वजह से सैयद डायनेस्टी आई थी। Then came the Lodi dynasty. Lodi dynasty is also very important आपके जो स्लेव डायनेस्टी है उसमें, ठीक है। तो लोधी डायनेस्टी के फाउंडर थे Bahlol Lodi. He is also known as the first Afghan ruler in India, ठीक है। इन्होंने बहलोली कॉइन चलाया था। गुलरुखी पोएम जो है, इसके बाद कौन आए थे? सिकंदर लोधी, ठीक है।
तो Sikandar Lodi is famous for his Gulrukhi poem, ठीक है। और इन्होंने ही आगरा सिटी फाउंड की थी फिफ्टीन ज़ीरो फोर में, और फिफ्टीन ज़ीरो सिक्स में इन्होंने दिल्ली से कैपिटल चेंज करके आगरा कैपिटल बना दी थी दिल्ली सल्तनत की, ठीक है। फिर उसके बाद गज़े सिकंदरी, गज़े सिकंदरी भी इन्होंने एक लैंड मेजरमेंट यूनिट जो था वो लॉन्च किया था। आपको पता है बहुत सारे जो लैंड मेजरमेंट यूनिट्स हैं वो स्लेव डायनेस्टी के time पे पहले भी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, तो this was also one of those. उसके बाद जो और आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है that is last ruler जो थे वो थे इब्राहिम लोदी, और लास्ट बैटल जो थी स्लेव डायनेस्टी की या लोदी डायनेस्टी की that was battle of Panipat. और बैटल ऑफ पानीपत किस किस के बीच में लड़ी गई थी? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में, ठीक है। और यहीं से शुरू होता है आपका मुगल एम्पायर, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत की कुछ और इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहती थी। तो एक तो यहाँ पे हैं Amir Khusro. Amir Khusro was the famous poet, ठीक है। आमिर खुसरो जो थे इन्होंने ये दिल्ली सल्तनत के टेन डिफरेंट रूलर्स के अंडर कोर्ट में रही हुए हैं, that is why he is very important, ठीक है। तो बहुत बारी क्वेश्चन आ जाता है who has taken patronage in ten different rulers of Delhi Sultanate, तो क्या आंसर रहेगा आपका? आमिर खुसरो, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको मुझे बताना था that was about Malik Kafur. Malik Kafur को अगर आपने पद्मावत मूवी देखी हो तो आपको पता होगा मलिक काफूर कौन है। Malik Kafur was a very very close ally of Alauddin Khilji. तो उन्होंने मलिक काफूर को नायाब का टाइटल दिया था, ठीक है। और इसे मलिक काफूर को ही हज़ार दिनारी भी बोला जाता था। क्यों? क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने हज़ार दिनार दे के मलिक काफूर को खरीदा था, ठीक है। मलिक काफूर को हज़ार दिनार दे के खरीदा था, ठीक है। So let's move forward to our Mughals now. देखिए तो मुगल में हमारे सबसे पहले अगर जो आते हैं वो हैं बाबर, ठीक है। It started with Babur. तो अगर कभी फाउंडर पूछा जाएगा मुगल एम्पायर का तो कौन है? हमारे बाबर, ठीक है। इन्होंने सिर्फ चार साल रूल किया और इनके time पे जो बैटल्स जो इन्होंने लड़ी हैं वो थी बैटल ऑफ पानीपत, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया इब्राहिम लोदी के साथ, ठीक है। Then then was battle of Khanwa, और ये थी sorry this is ruler, ठीक है, राणा संघा के साथ इन्होंने लड़ी। बैटल ऑफ बैटल ऑफ चंदेरी इन्होंने मेदिनी राय के साथ लड़ी। और उसके बाद बैटल ऑफ घघरा जो थी वो बहुत सारे छोटे छोटे अफगानी फोर्सेस थे, उन्होंने मिलकर बाबर पर अटैक किया and that was battle of Ghaghara. और उसके बाद इनकी फिफ्टीन थर्टी में डेथ हो गई। ठीक है, तो अगर आपको इसको याद करना है तो आप कैसे याद रख सकते हैं इन चार बैटल्स का जो क्रोनोलॉजी है, जो ऑर्डर है, वो कैसे याद रख सकते हैं? देखिए, पानी पिया, खाना खाया, चांद देखा, घर गया, मर गया। ठीक है, मैं वापस बोलती हूँ, पानी पिया, खाना खाया, चांद देखा, घर गया, मर गया। ठीक है, तो ये चार बैटल्स जो हैं वो आपकी आ गई उसमें, और उसके बाद फिफ्टीन थर्टी में डेथ हो गई तो इसीलिए मर गया। ठीक है, अब इन्होंने इनका जो टूम्ब है, टूम्ब क्या होता है, मरने के बाद एक टूम्ब बनाया जाता है, that is a very that was a very famous tradition in Mughal empire. तो इनका टूम्ब जो है पहले वो आगरा में बनाया गया था and later on it was shifted to.
तो आपको ध्यान रखना है कि उनकी डेथ कहाँ हुई थी, आगरा में, ओके, बट लेटर ऑन उसको कहाँ शिफ्ट कर दिया गया था, काबुल में। तो जब एग्ज़ाम में आएगा कि वाह कहाँ पे उनकी डेथ हुई थी, तो you will mark Agra, okay, and अगर उनके टूम्ब के बारे में पूछा जाएगा तो you will mark Kabul. ठीक है, अगर ये पूछा जाएगा कि where was his tomb in India, तो फिर आप मार्क करेंगे आगरा। ओके, अब अगर हम बाबरनामा की बात करते हैं, which was the autobiography of Babur, उसे किस में लिखा गया था, तुर्किश में। ठीक है, अब from here there there is one more question that can be asked. ठीक है, मुगल एम्पायर जो था उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज क्या थी, this way, उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज थी पर्शियन। ठीक है, और टर्किश जो थी ये किसकी ऑफिशियल लैंग्वेज थी, सुल्तान्स की, या फिर दिल्ली सल्तनत की जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी that was Turkish, और मुगल एम्पायर की जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी that was Persian. तो इसीलिए ये इम्पोर्टेंट बन जाता है क्योंकि this was the only book जो टर्किश में लिखी गई थी। उसके बाद की सारी बुक्स जो हैं वो पर्शियन लैंग्वेज में थी या फिर किसी और लैंग्वेज में, बट not in Turkish. ठीक है, तो let's move forward to Humayun. देखो, तो हुमायूं कौन थे, बाबर के बेटे। अगर आपसे पूछा जाएगा कि who was the Mughal emperor जिन्होंने दो बारी रूल किया, तो आंसर वुड बी हुमायूं। ठीक है, सबसे पहले दस साल रूल किया, उसके बाद एक साल और रूल किया। तो इनके रेन में जो इम्पोर्टेंट इनकी बैटल्स थी that was battle of Chausa and battle of Bilgram, जो दोनों किसने लड़ी थी, शेरशाह सूरी ने।
ठीक है, शेरशाह सूरी ने लड़ी इन और दूसरी दोनों जीत गए थे वो, और दूसरी ही बैटल के बाद उन्हें इंडिया छोड़ना पड़ गया था। ये इनकी सिटी इन्होंने एक बनाई थी जिसका नाम था दीन पनाह, ठीक है। बैटल ऑफ सरहिंद उसके बाद हुई थी फिफ्टीन फोर्टी फाइव में। फिफ्टीन फोर्टी फाइव में शेरशाह सूरी की डेथ हो गई और उसके बाद उनके बेटे जो थे सिकंदर शाह सूरी, वो जो है दिल्ली को संभालने लगे थे। और उस time पे हुमायूं ने वापस अटैक किया और दिल्ली को वापस जीत लिया, ठीक है। अब हुमायूं की जो ऑटोबायोग्राफी है उसका नाम है हुमायूं नामा, और इसे किसने लिखा है? गुलबदन ने, गुलबदन बेगम ने लिखा है, जो कि इनके सिस्टर थी। अब देखिए, क्योंकि शेरशाह सूरी जो थे उन्होंने हुमायूं को हराकर काफ़ी देर तक दिल्ली में राज किया था, इसलिए शेरशाह सूरी भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट बन जाते हैं। शेरशाह सूरी का रियल नेम था फरीद खान। यही थे जिन्होंने रुपया, जो कि अभी हम यूज़ करते हैं इंडिया में करेंसी, ही इंट्रोड्यूस this currency. जो फेमस बुक है पद्मावत, जो फेमस स्टोरी है पद्मावत, वो शेरशाह सूरी के time पर ही लिखी गई थी। और किसने लिखी थी? मलिक मोहम्मद जैजी ने, ठीक है। उसके बाद पुराना किला, जिसे किला एक कुहाना भी बोला जाता था उस time पे, वो भी शेरशाह सूरी ने बनाया। सड़क सड़क ए आजम जो जी टी रोड बोली जाती है, वो भी शेरशाह सूरी ने बनाई, जो कनेक्ट करती थी बांग्लादेश को पेशावर से, ठीक है। उसके बाद बैटल ऑफ कलिंजर में शेरशाह सूरी की डेथ हो गई। कलिंजर फोर्ट को जीतने के लिए शेरशाह सूरी गए थे अपनी आर्मी के साथ, एंड उनकी आर्मी से गलती से जो तोप थी वो भी शेरशाह सूरी के ऊपर ही चला दी गई, तो इस वजह से वो उनकी डेथ हो गई, ठीक है। यहाँ से एक और क्वेश्चन मैं आपको बताती हूँ। This a fact about Babur कि सबसे पहले जो आर्टिलरी था, जब से पहले आर्टिलरी किसने यूज किया हुआ है, तो it was used by Babur. ये जो तोप वगैरह थी ये सब सबसे पहले किसने यूज की है बैटल्स में? बाबर में। Okay, so let's move forward to Akbar, who was the son of Humayun, ठीक है। जब हुमायूं की डेथ हो जाती है उसके बाद आ जाते हैं Akbar. Akbar was only thirteen years old जब ये राजा बना दिए गए, ठीक है। थर्टीन इयर्स के थे जब ये राजा बना दिए गए। He was the longest ruler of Mughal empire along with Aurangzeb. दोनों ने कितना कितना राज किया है? फोर्टी नाइन इयर्स दोनों ने, औरंगजेब ने भी और अकबर ने भी, ठीक है। अकबर ने बहुत सारी अच्छी चीज़ें की, जैसे ही रिमूव्ड जिजिया सिस्टम, पिलग्रिमेज सिस्टम, ठीक है। तुलादान सिस्टम इन्होंने शुरू करवाया। तुलादान सिस्टम मतलब जब भी कोई बैटल जीत कर आते थे तो अकबर तराजू में बैठ जाते थे और दूसरी साइड पर उन्हें बैलेंस करने के लिए बहुत सारे अशरफियाँ, सिक्के, हीरे जवाहरात रखे जाते थे और जब वो बैलेंस हो जाते थे तो ये सारा का सारा सामान जो था ये उनकी प्रजा में बांट दिया जाता था। इन्होंने अपने जो महल था इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ था, दीवाने खास और दीवाने आम। ठीक है, दीवाने खास जो था वहाँ पे ऑफिशियल मीटिंग्स होती थी और दीवाने आम जो था वहाँ पर जो भी पब्लिक मीटिंग्स होती थी, जहाँ पे पब्लिक की सुनवाई वगैरह होती थी, वो सब यहाँ पर होता था। अब अकबर के जो नाइन ज्वेल्स हैं they are very important from exam point of view, so you need to remember कि कौन क्या काम करते थे। बीरबल जो थे उनके एडवाइजर थे, तानसेन म्यूजिशियन थे, टोडरमल जो थे उनके फाइनेंस मिनिस्टर थे, मान सिंह उनके कमांडर थे, अब्दुल रहीम खाने खाना जो थे वो पोएट थे, फैजी भी पोएट थे, अबुल फजल भी पोएट थे उनके, मुल्ला दो प्याजा जो थे वो उनके कुक थे और भगवान दास जो थे वो मनसबदार थे। और मनसबदारी सिस्टम भी जो था वो अकबर ने ही स्टार्ट करवाया था। ठीक है, इसके बाद इबादत खाना जो है वो भी अकबर ने बनवाया था उस आ, और बैटल ऑफ हल्दी घाट जो कि एक राजपूत रूलर के साथ लड़ी गई थी, जो जिनका नाम था महाराणा प्रताप, वो भी अकबर के साथ ही लड़ी गई थी। ठीक है, अकबर के time पे बहुत सारे फोर्ट्स बन बहुत सारी बिल्डिंग्स फोर्ट्स बने हैं, जैसे फतेहपुर सिकरी बना, बुलंद दरवाज़ा बना। जिस जब फतेहपुर सिकरी बनाया गया तो अकबर ने थोड़े सालों बाद अपनी जो कैपिटल है वो भी आगरा से शिफ्ट करके फतेहपुर सिकरी पे आ गया था वो। ठीक है, तो हुमायूं जो है, हुमायूं टॉम जो है वो भी अकबर के time पर ही बना है, बट ये अकबर के ऑर्डर्स पर नहीं बना है। ये किसके ऑर्डर्स पर बना है? हुमायूं की वाइफ के ऑर्डर्स पर। ओके, तो इलाहाबाद फोर्ट, लाहौर फोर्ट, ये सब जो हैं वो अकबर के time पर बने हैं। दीने इलाही जो है एक रिलीजन था जो अकबर ने चलाने की कोशिश की, जिसमें हर रिलीजन की जो अच्छी अच्छी वैल्यूज थी वो सब इन्होंने एक रिलीजन में क्लब करने की कोशिश की, बट ये रिलीजन ज़्यादा चल नहीं पाया। और मनसबदारी सिस्टम जो है उसका सारा क्रेडिट किसको जाता है? टोडरमल को, क्योंकि this was the idea of Todarmal. ठीक है, फिर आते हैं हमारे Jahangir. He was very passionate about paintings, तो इनके time पे पेंटिंग्स ने बहुत ज़्यादा फ्लरिश किया है। इन्होंने टबैको को भी बैन किया था। He he was known as king of justice. ठीक है, इन्हीं के time पे फर्स्ट time ब्रिटिशर्स जो थे वो इंडिया आए थे। तो फर्स्ट ब्रिटिशर जो थे जो इंडिया आए थे वो कौन थे? कैप्टन हॉकिंग्स। और ये आए थे उनसे बिजनेस की परमिशन लेने के लिए, and later on Sir Thomas Roe भी आए थे फॉर the same reason. इन्होंने एतमाद का टाइटल दिया था मिर्ज़ा ग्यास बेग को, जो कि फादर थे नूर जहां के। नूर जहां कौन है? जिन्हें अनारकली भी बोला जाता है, वो उनकी वाइफ थी, ठीक है। और इनका असली नाम क्या था? मेहरुनिसा, ओके। और जहांगीर ही थे जिन्होंने अर्जुन देव, जो कि सिख गुरु, फिफ्थ सिख गुरु थे, उन्हों उन्हें फांसी की सज़ा दी थी, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं जहांगीर से आगे और बात करते हैं अपने आज के क्वेश्चंस की, जो हमने अभी तक पढ़ा है। मुझे जो जो लगा जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, मैंने वो सब क्लब करके आपको समराइज करा दिए हैं। देखिए, who consume the patronage of all the sultans from Balban to Ghiyasuddin Tughlaq? तो आमिर खुसरो थे, जो टेन इयर्स तक इन्होंने पैटर्न टेन सुल्तान्स की पैटर्नेज इन्होंने ली थी। Who started the leather emblem in India? Muhammad bin Tughlaq. This was this is related to video, last video जो मैंने आपको पढ़ाई है, but this question was important so I added it here. Which dynasty of sultans ruled the uh, longest? Tughlaq dynasty. In which year first battle of Panipat fought? fifteen twenty-six. Now you need to comment कि किस किस के बीच में बैटल ऑफ पानीपत हुई थी। अकबर बिल्ट पंच महल, जो कि फेमस है अपने पिलर्स के लिए, कहाँ पर? फतेहपुर सिकरी में। Okay. Who was the first to use artillery in India? तो बाबर जो थे, पहली बारी उन्होंने ही आर्टिलरी यूज की थी। Which Rajput king was defeated by Babur in the battle of Khanwa? Rana Sanga को हराया था। Where did Babur die? तो आगरा में इनकी डेथ हुई थी। Who built the Purana Qila? तो शेरशाह सूरी ने बनाया था। Who built Humayun's tomb in Delhi? Haji Begum, जो कि उनकी वाइफ थी, उन्होंने ऑर्डर्स दिए थे, ठीक है। How old was Akbar at the time of coronation? Coronation means राज्य अभिषेक। तो तेरह साल की उम्र में ही उनका राज्य अभिषेक हो गया था। Who was the famous Jain scholar whom Akbar respected so much? तो किसको अकबर सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे, कौन से जैन स्कॉलर थे? हरिविजय नाम था उनका, ठीक है। So today also there are three questions. आप वीडियो आए हैं, आपने पूरी वीडियो पढ़ी है, तो मेक श्योर कि ये आप तीन क्वेश्चंस करके जाएं। This shows your dedication कि आप कितना अच्छे से अपने लिए प्रिपेयर कर रहे हैं एग्जाम्स के लिए। एंड क्योंकि आपने पूरी वीडियो पढ़ी है तो there is no fun कि आप ये क्वेश्चंस को नहीं सॉल्व करके आप अब मुझे कैसे बताएंगे कि आप कैसा पढ़ रहे हैं। I get to know about your study only through your comments, ठीक है। तो I I really look forward to your comments. You comment down below अगर आपको कोई भी क्वेरी भी है uh, इस लेक्चर से रिलेटेड, वो भी मैं आपकी सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। एंड इनफैक्ट अगर आपको कुछ सजेशंस हैं वो भी आप दे सकते हैं, मैं सारे कमेंट्स आपके पढ़ती हूँ।
So do do comment below about all these three answers जो मैंने आपको दिए हैं, ठीक है। तो with that I will finish my lecture. I will come up with another lecture जिससे हम medieval हिस्ट्री को ख़त्म ही कर देंगे and then we'll move forward to modern history जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए। So with that, thank you so much. I leave now. God bless you.